गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे EVS open page number 114। Write today's date and day. Today we are going to learn chapter number 22, historical buildings, means ऐतिहासिक इमारतों के बारे में हम इस चैप्टर में आज पढ़ेंगे। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। India has been हम home to people of different cultures and religions. People made are, uh, attractive buildings, statues, etc. to establish their identity in India. Now these buildings have gained historical importance. The government of India takes care of these historical monuments. The statue or a buildings that is built to honor a special person or an event is called the monuments. Monuments tells us about the way of living of people in the past, their skills and culture. Many people from all over the world come to India to see these historical buildings. Let us learn more about some of these historical buildings. Bharat विभिन्न संस्कृतियों और धर्मों के लोगों का घर है, है ना। इसमें लोग अपनी पहचान को स्थापित करने के लिए यहाँ पर लोगों ने कई आकर्षक इमारतों, मूर्तियों आदि का निर्माण किया भारत में, और अब इन बिल्डिंग्स को, इन इमारतों को ऐतिहासिक महत्व प्राप्त हो गया है। जो हमारी सरकार है, भारत सरकार द्वारा इन ऐतिहासिक स्मारकों की देखभाल की जाती है और <clears throat> ऐसी मूर्तियाँ या इमारतें जो किसी स्पेशल पर्सन या किसी स्पेशल घटना की याद में बनाए जाते हैं, उन्हें स्मारक या मॉन्यूमेंट्स कहा जाता है। जो मॉन्यूमेंट्स हैं ये अतीत में रहने वाले लोगों के रहन-सहन के तरीके, उनके कौशल और संस्कृति के बारे में हमें बताते हैं। कई लोग भारत में दुनिया से इन ऐतिहासिक इमारतों को देखने के लिए भारत आते हैं। चलिए अब हम इन कुछ <clears throat> ऐतिहासिक इमारतों के बारे में पढ़ते हैं। <clears throat> द अशोका पिलर, जिसे अशोक स्तंभ कहा जाता है। Emperor Ashoka was a great ruler of ancient India. He ruled India more than 2000 years ago. During the latter part, uh, part of his life, uh, during the latter part of his life, he followed Buddhism and devoted himself to the spread of Buddhism. He was a uh, warrior.
जो सम्राट अशोक थे वो प्राचीन भारत के एक महान शासक थे। उन्होंने भारत पर लगभग 2000 साल पहले राज किया था, है ना, शासन किया और उन्होंने अपने जीवन के अंत समय में बौद्ध धर्म को अपनाया और उसका बहुत अच्छे से उसका प्रचार किया और वो एक योद्धा थे। He started to believe in non violence, love, truth and tolerance after adopting the Buddhist faith. उन्होंने जब बौद्ध धर्म को अपनाया तो उन्होंने अहिंसा, प्यार, सच्चाई और सहिष्णुता पर विश्वास करना शुरू कर दिया। He constructed hospitals, roads, pillars and many other buildings. उन्होंने कई हॉस्पिटल, रोड, पिलर्स और कई इमारतों का निर्माण करवाया। The Ashoka pillar is the most popular structure made by Ashoka. सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया सबसे लोकप्रिय स्ट्रक्चर कौन सा है? अशोक पिलर, अशोक स्तंभ जिसे हम कहते हैं। It is in Sarnath. यह सारनाथ में स्थित है। The pillar has carving of four lions which are standing back to back. इस पिलर में फोर लायन बने हुए हैं जो एक दूसरे के पीछे स्थित हैं। The carving of four lions is the national emblem of India. यह जो फोर लायन है ये भारत के राष्ट्रीय का राष्ट्रीय प्रतीक में स्थित हैं। A chakra called the Ashoka Chakra is one of the carvings of this pillar. ये जो चक्र है जिसे हम अशोक चक्र कहते हैं, इसमें एक स्तंभ में इस एक नक्काशी चक्र की इसमें की गई है। The Ashoka Chakra depicted in the center of the Indian flag has been taken from this pillar. हमारा जो इंडियन भारतीय जो ध्वज है इसके सेंटर में स्थित जो अशोक चक्र स्थित है वह इसी पिलर, यही इसी अशोक स्तंभ से लिया गया है। The Taj Mahal. The Taj Mahal is the perhaps one of the most magnificent buildings built by Muslim emperors.
ताजमहल जो है यह मुस्लिम शासकों द्वारा बनाया गया सबसे सुंदर और सबसे शानदार इमारतों में से एक है। It is in Agra. यह आगरा में स्थित है। The Taj Mahal was built by Emperor Shah Jahan in 1631 in the memory of his beloved wife Mumtaz Mahal. इसे सम्राट शाहजहां द्वारा 1631 में अपनी पत्नी मुमताज़ महल की याद में बनवाया गया था। When Mumtaz was alive, she made the emperor promise that he would build the Taj Mahal in her memory. जब मुमताज़ जीवित थीं तब सम्राट शाहजहां ने उन्हें यह प्रॉमिस किया था कि वो उनकी याद में ताजमहल बनाएंगे। He kept his promise और उन्होंने अपने प्रॉमिस को निभाया है। The construction of the building began in 1631 and was completed in 22 years. इस बिल्डिंग का निर्माण 1631 में इस शुरू हुआ था और इसे कंप्लीट होने में लगभग 22 इयर्स लगे। About 20,000 peoples were deployed to work on it. और इसमें लगभग 20,000 लोगों के द्वारा इसे बनाया गया था। The materials and artists were brought in from various parts of India and Central Asia. और इसके जो मटेरियल और जो कारीगर थे उन्हें इंडिया के, भारत के विभिन्न हिस्सों से और सेंट्रल एशिया, मध्य एशिया से इन्हें लाया गया था। In addition, it took a fleet of 1000 elephants to transport the material to the construction site. और निर्माण स्थल पर जो मटेरियल है उसे ले जाने के लिए लगभग 11,000 हाथियों के द्वारा इसे पहुंचाया गया था। The famous building is made of white marble. It stands on 22 feet height platform. It is an 8-sided building. यह सुंदर फेमस मशहूर बिल्डिंग इमारत जो है वाइट मार्बल सफ़ेद संगमरमर से ये बनी हुई है और यह 22 फीट ऊंचे प्लेटफॉर्म पर खड़ी हुई है और यह एट साइडेड बिल्डिंग है, मतलब आठ तरफा इसके ये इमारत है।
ठीक है, अब हम देखते हैं Jama Masjid. The Jama Masjid on the west of Red Fort, a mosque called Jama Masjid was built by Shah Jahan. This building was built between 1644 and 1658 by 5000 artisans. जो रेड फोर्ट लाल किला है उसके पश्चिम भाग, पश्चिम भाग में एक मस्जिद है जिसे जामा मस्जिद कहा जाता है। इसे शाहजहां के द्वारा बनाया, बनवाया गया था और यह बिल्डिंग जो है 1644 से 1655 के बीच बनवाई गई है और इसमें लगभग 5000 कारीगर थे। The Jama Masjid is the largest and perhaps the most magnificent mosque in the India. Bharat में जामा मस्जिद जो है सबसे बड़ी मस्जिद है और शायद सबसे शानदार मस्जिद भी है। अब देखते हैं the Red Fort at Delhi. Delhi का ये Red Fort. The Red Fort at Delhi was constructed by Shah Jahan 1639. It was, it is the, it is said that it took 10 years to be completed. Red Fort Delhi में शाहजहां द्वारा 1639 में बनवाया गया था और कहा जाता है कि इसे बनने में लगभग 10 साल लगे थे। It has thick red stone walls bulging with ter-, uh, ter-, turrets and basins. The walls extend up to 2 kilometers and vary in height, rising up to 18, um, meters. It is situated, uh, situated on the banks of the river Yamuna. It contains a mosque, halls for public and private audience, domed and arch marble palace, private apartments and gardens. तो, अ, ये जो, अ, रेड फोर्ट है, यह लाल प-, इसकी जो वॉल है वह गड्ढों और बुर्जों के साथ लाल पत्थरों की, अ, मोटी दीवारों से ये बना हुआ है। इसकी जो दीवारें हैं वो 2 किलोमीटर, अ, तक फैली हुई हैं। साथ ही ये, अ, 18 मीटर तक ऊँची हैं और ये, अ, यमुना नदी के किनारे पर स्थित है। अ, और इसमें, अ, मस्जिद और, अ, पब्लिक एंड प्राइवेट, अ, ऑडियंस के लिए हॉल है, है ना, अ, प्राइवेट अपार्टमेंट्स हैं, गार्डन्स हैं, इसमें ये सारी चीज़ें स्थित हैं।
Entrance to the fort is through, through the Lahore Gate. इसका जो एंट्रेंस का गेट है वो क्या है? लाहौर गेट है। It takes its name from the fact that is face Lahore. और इसका नाम जो है ये लाहौर को फेस करता है, इसलिए इसका नाम ये रखा गया है। This gate has be special significance for India. यह, अ, इस गेट का भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण है यह gate. Most of the speeches have been made by freedom fighters and national leaders from here. अधिकांश जो स्वतंत्रता सेनानी थे और जो राष्ट्रीय नेता थे उनके द्वारा भाषण इसी गेट से दिया जाता था। Our Prime Minister hoist the tricolours above this gate on Independence Day. हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वह स्वतंत्रता दिवस के दिन इस गेट के ऊपर ही तिरंगा झंडा फहराते हैं। फिर है Qutub Minar. The Qutub Minar is in Delhi. It was constructed by Qutubuddin Aibak in 1199। Qutub Minar कहाँ पर है? दिल्ली में है और इसे कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा 1199 में बनवाया गया। It took 20 years to complete this minar. इस मीनार को बनने में लगभग 20 साल लगे थे। It was completed by the Sultan successor and son in law Iltutmish. इसे सुल्तान के उत्तराधिकारी और दामाद इल्तुतमिश द्वारा कंप्लीट किया गया था। This 22 meter height minaret is surrounded by ruins of several other ancient monuments. इसकी, इसमें कितने 22 मीटर ऊंची मीनार है ये। इसके चारों तरफ कई प्राचीन स्मारक फैले हुए हैं। This area together is called the Qutub Complex. इस एरिया को एक साथ कुतुब कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। It was declared a World Heritage Site by the N UN agency UNESCO. इसे दुनिया, इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है। संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी यूएनईएससीओ द्वारा कुतुब मीनार को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का डिक्लेयर किया गया है।
फिर आता है Victoria Memorial. Victoria Memorial is the splendid example of Christian architecture. It was built in the memory of Queen Victoria. This famous structure is based on the architecture of the Taj Mahal. It is made of white marble. The statue of the Queen at the entrance spelled the magic of British grandeur. Grandeur. जो विक्टोरिया मेमोरियल है ये क्रिश्चियन आर्किटेक्ट का, की सुंदरता का एक उदाहरण है, है ना। It was, और ये महारानी विक्टोरिया की याद में इसे बनवाया गया था। यह फेमस स्ट्रक्चर जो है ये ताजमहल के जैसा ही है और इसे वाइट मार्बल से बनाया गया है। इसके एंट्रेंस पर रानी के, महारानी का जो स्टैचू है, उनकी जो मूर्ति है वो ब्रिटिश भव्यता का जादू बिखेरती है। फिर हम देखते हैं the Charminar. The Charminar is situated in Hyderabad, the capital city of Andhra Pradesh and Telangana. Charminar जो है यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में स्थित है। It is a beautiful building. यह बहुत ही सुंदर बिल्डिंग है। It was build by Muhammad Quli Qutb Shah in 1591 to celebrate the end of the plague of Hyderabad. इसे जो प्लेग बीमारी आई थी उसके ख़त्म होने पर उसे सेलिब्रेट करने के लिए मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने 1591 में इसे बिल्डिंग को बनवाया था। It was four minarets and four arches through which pass the main streets of the city. इसमें ये चार मीनारें होती हैं और फोर आर्च हैं जो, और इसकी इस शहर की जो सारी मेन रोड्स हैं वो यहीं से होते हुए जाती हैं। It rises to a height of 50 metres above the base. यह मीनारें जो हैं बेस से 50 मीटर ऊंचे पर बनी हुई हैं। It derives its name for the four minarets. और इन, इन चार मीनारों के आधार पर ही इसका नाम चार मीनार रखा गया है।
फिर आता है Hawa Mahal. The Hawa Mahal is in the pink city of Jaipur. The crown shaped five storied building was built by Maharaja Sawai Pratap Singh in 1799। Hawa Mahal जो है यह पिंक सिटी जयपुर में स्थित है। यह क्राउन के शेप्ड का फाइव मंजिला इमारतों वाला एक बहुत सुंदर बिल्डिंग है, जिसे महाराज सवाई प्रताप सिंह द्वारा 1799 में बनवाया गया था। It was designed by the architect Lal Chand Ustad. इसका जो डिज़ाइन है वह आर्किटेक्ट लाल चंद उस्ताद द्वारा बन, बनाया गया था। He dedicated his work to Lord Krishna, और उन्होंने अपने इस वर्क को भगवान कृष्ण को अर्पित किया था। The monument is made up of red and pink stones. ये जो स्मारक है यह लाल और गुलाबी पत्थरों से बना, बनाया गया है। It has some beautiful work of white lime. इसमें बहुत सुंदर सफ़ेद चूने से कारीगरी की गई है। There are 953 small windows in this monument. इस स्मारक में 953 स्मॉल विंडोज़ हैं, खिड़कियां हैं। These windows were built so that the women of the Jaipur royal family could watch the activities taking place in the city and market place. ये खिड़कियां इसलिए बनाई गई थीं ताकि जो राज परिवार की महिलाएं हैं, जयपुर के राज परिवार की महिलाएं शहर और मार्केट में होने वाली गतिविधियों को यहाँ से देख, देख सकें। ठीक है, फिर आता है the leaning tower of Pisa. Pisa का लीनिंग टावर है ना, लीनिंग ये ऐसा झुका हुआ टावर। ठीक है, the leaning tower of Pisa was constructed in 1173. This 187 feet tall structure is located at Pisa in Italy. The strange structure was initially upright at the time of construction, but because of poorly laid foundation, it began uh, leaning towards the southeast direction. It was declared a World Heritage Site by UN agency UNESCO in 1987.
ये जो इमारत है यह 187 फीट ऊंची है और यह इटली के पीसा में स्थित है। शुरुआत में यह इमारत सीधी थी, है ना, पर इसकी जो नींव थी वो कमज़ोर होने के कारण ये अपने आप थोड़ी सी तिरछी हो गई और ये साउथ ईस्ट डायरेक्शन में मुड़ गई, है ना। और इसे यूएन संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी यूएनईएससीओ द्वारा उन 1987 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है। फिर हम देखते हैं केयर ऑफ हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स। ये जो ऐतिहासिक इमारतें हैं उनकी देखभाल करना, है ना। Historical buildings are very important as they are proof of historical facts. इन ऐतिहासिक इमारतों को देख हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये हमारे ऐतिहासिक तथ्यों का प्रमाण है, है ना। People from all over the world come to India to see our historical building. और पूरी दुनिया से लोग भारत में इन ऐतिहासिक बिल्डिंगों को देखने के लिए आते हैं। Our government take care of this building. हमारी जो सरकार है वो इन बिल्डिंग्स की देखभाल करती है। We too must take care of our historical buildings and preserve them. हमें भी इन ऐतिहासिक इमारतों की देखभाल करना चाहिए और उन्हें संरक्षित करना चाहिए। We should not throw waste in and around the historical buildings. हमें इन ऐतिहासिक इमारतों के चारों तरफ कचरा नहीं फेंकना चाहिए। We should not scribble our name on the walls of the historical buildings and spoil them. हमें इनकी दीवालों पर अपना नाम नहीं लिखना चाहिए और ना ही इन्हें ख़राब करना चाहिए। We should not spit or urinate anywhere and and in and around the historical buildings. हमें इन ऐतिहासिक बिल्डिंगों पर थूकना नहीं चाहिए, उन पर यूरिन नहीं करना चाहिए, है ना। तो इन सभी बातों का हमें ध्यान रखना है। जब भी हम इन जगहों पर घूमने जाते हैं तो हमें उन्हें गंदा नहीं करना है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का चैप्टर, ये कंप्लीट होता है। अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Okay, thank you.